हाय, मैं हूँ मीरा और ये है मेरा जादुई पेट मॉर्फल, जो मेरे बोलने से कुछ भी बन सकता है। देखो मॉर्फल, बाहर इन सभी चीजों के रंग गायब हो गए हैं।
हाँ।
मॉर्फल, एक जादुई पेंट ब्रश बन जाओ। <laughs> मॉर्फल, घास नीली नहीं होती, हरी होती है।
ओ, ओ।
बहुत अच्छे मॉर्फल।
हम्म, ये क्या कर रहे हो तुम? मेरा सिग्नल ग्रीन था।
नहीं, मेरा सिग्नल ग्रीन था। अब रुको।
इन चीजों का भी कोई रंग नहीं है, बिल्कुल मेरी तरह। <laughs>
आहा, तो वो तुम हो जो इस शहर की सारी चीजों के रंग चुरा रहे हो। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। रंगों के बिना जिंदगी में मजा नहीं आता।
ओह, बहुत मजेदार है।
हाँ, ये हुई ना बात। चलो कुछ और जानवरों को ऐसे ही मजेदार रंगों में रंगते हैं।
तो तुम यहाँ हो क्रोमा, मैं तुम्हें ढूंढ रहा था। देखो शहर में कितनी परेशानी खड़ी हो गई है, तुमने वहां के सारे रंग चुरा लिए हैं।
हर चीज को उसके पुराने रंग में वापस रंगने में मॉर्फल क्रोमा की मदद कर सकता है।
कैसे हो? पता नहीं मेरे फायर ट्रक का रंग कैसे गायब हो गया।
मॉर्फल और क्रोमा ट्रक के रंग वापस ला सकते हैं। <laughs> नहीं मॉर्फल, फायर ट्रक का रंग हमेशा लाल होता है, बिल्कुल तुम्हारे जैसा।
बहुत बहुत शुक्रिया मॉर्फल और क्रोमा।
आप कैसे हैं क्लाउड मॉन्स्टर?
आ, आ, शायद आप सही थी। प्लीज आप जाइए।
वाह, तुम दोनों ने तो शहर को फिर पहले जैसा कर दिया। मॉर्फल और क्रोमा, तुम दोनों की टीम तो कमाल है।
क्रोमा को रंग भरना बहुत पसंद है।
हाँ बिल्कुल है। हम्म, मेरे पास एक आइडिया है। क्रोमा, तुम्हें एक ऐसे दोस्त के पास रहना जिसे रंग बहुत अच्छे लगते हो।
शानदार! तुम्हारी जैसी एक जादुई पेंटर की मेरे जैसे पेंटर को बहुत जरूरत है।
शुक्रिया मॉर्फल, तुम जितनी कर सकते हो हमेशा लोगों की मदद करते हो।
ऑर्फल भी मदद करेगा।
प्लीज मेरे प्यारे बिल्ले, नीचे आ जाओ। आ, मॉर्फल, मेरी मदद कर दोगे प्लीज? मेरा बिल्ला ऊपर पेड़ पर फंस गया है, मुझसे उसके बिना रहा नहीं जा रहा। तुम उसे मेरे पास ला सकते हो?
मैंने उसे अपने पास लाने को कहा था।
अगर तुम दोनों ने मेरी पुलिस कार नहीं चुराई होती तो अब तक तुम दोनों जेल में होते।
<laughs> हमें फर्क नहीं पड़ता।
मॉर्फल, ओह अच्छा हुआ तुम यहाँ आ गए। क्या तुम इन बदमाशों को पुलिस स्टेशन ले जाने में मेरी मदद करोगे?
हम्म, ठीक है।
ओ नहीं, ये क्या? मॉर्फल, मुझे भी तो बैठा लो।
बदमाशों को पुलिस स्टेशन पहुंचा दिया। बाय।
उसने हमें जेल में बंद नहीं किया स्टैन।
<laughs> हाँ, चलो भाग चलते हैं।
ओह सुनो मॉर्फल, तुम ये डिब्बे उठाने में मेरी मदद करोगे? ये बहुत भारी है। ओह नहीं मॉर्फल, उठाकर छत पर नहीं रखने हैं।
तो मॉर्फल, तुम वापस आ गए।
क्या हो गया?
तुम्हारा ये लाल दोस्त मुझे यहाँ पेड़ पर चढ़ाकर भाग गया।
पर ऐसा नहीं हो सकता।
मॉर्फल ने ऐसा नहीं किया।
मैं तुम्हें अच्छे से पहचानती हूँ।
मॉर्फल, उन बदमाशों को कहां छोड़कर आए तुम?
हमने तो बदमाशों को देखा ही नहीं।
मैंने तुम्हें उन दोनों को पुलिस स्टेशन ले जाते हुए देखा था मॉर्फल।
आह, उन बदमाशों को फिर से पकड़ना होगा। मॉर्फल, एक रोबोट में बदल जाओ।
अरे नहीं,
बस मजाक बहुत हो गया मॉर्फल, अब चुपचाप उन डिब्बों को वापस नीचे उतारो।
मॉर्फल तो पूरा दिन मेरे साथ था डैडी।
सच में? पर वो बिल्कुल मॉर्फल जैसा ही था। मॉर्फल जैसा लाल रंग भी था उसका। हाँ, कुछ हरे रंग के निशान जरूर थे उस पर।
हरे निशान? फिर तो वो जरूर ऑर्फल होगा। हमें उसे रोकना होगा मॉर्फल।
हाय मॉर्फल, यहाँ जगह बनाने में मेरी मदद करोगे?
देखो मॉर्फल, ऑर्फल ने अपने आप पर लाल रंग लगा लिया है।
ओ नहीं!
चलो उसका रंग साफ करें मॉर्फल। एक फायर ट्रक में बदल जाओ।
ओह, ध्यान से मॉर्फल,
वो मॉर्फल नहीं है।
ये तो ऑफल है।
बहुत हो गया, अब तुम और किसी को बेवकूफ नहीं बना सकते हो ऑर्फल।
शुक्रिया असली वाले मॉर्फल।
<laughs>
ऑर्फल वापस आएगा।
हमारे पेंटिंग मुकाबले में शामिल होइए और सबसे अनोखी पेंटिंग को मिलेगा एक अनोखा इनाम।
मॉर्फल, जल्दी से जादुई पेंट ब्रश में बदल जाओ। हम्म, हमें क्या बनाना चाहिए मॉर्फल? मुझे लगता है हमें कुछ बहुत ही अनोखा सोचना होगा। क्यों ना हम एक फूल बनाएं? हम्म, क्या बात है मॉर्फल,
शानदार,
मुझे नहीं लगता कि हम फूल बनाकर मुकाबला जीत पाएंगे मॉर्फल। क्यों ना हम कोई जानवर बनाएं? <laughs>
बहुत ही सुंदर है, है ना?
हम्म, ये उतना भी खास नहीं है। सोचो मॉर्फल, हमें कोई बहुत ही दिलचस्प चीज बनानी होगी, क्योंकि तभी हमारी पेंटिंग बनेगी सबसे खास। <laughs> नहीं मॉर्फल, इससे थोड़ी और स्पेशल होनी चाहिए ना। हम्म, अरे हाँ मॉर्फल, जल्दी से रॉकेट में बदल जाओ।
अरे नहीं, वो ऊपर क्या पेंट करेगी?
<gasps> वाह, क्या बात है! शानदार!
भाइयों और बहनों, इस साल का इनाम जाता है दो लोगों को, और अब वक्त आ गया है उनकी पेंटिंग्स को दिखाने का। ये रही विजेता नंबर एक और ये रहा विजेता नंबर दो।
<laughs>
हाथी।
अरे देख के।
हाँ, पानी हम पे पड़ जाता तो हम साफ हो जाते, और हम चोरों को गंदा रहना बिल्कुल पसंद नहीं।
सॉरी।
पता है, हम पूरे शहर को गंदा कर सकते हैं।
पर हम वो करेंगे कैसे?
इस काम के लिए भी जरूर कोई जादुई पालतू जानवर होगा। <laughs> ये है एक जादुई चिपचिप पालतू जानवर जिसका नाम है चिपचिपी। इससे हम कर देंगे इस पूरे शहर को चिपचिपा। देखना।
हाँ, चिप चिपा चिप चिपा।
<laughs>
हाँ।
हमें उन्हें रोकना होगा मॉर्फल। तुम जल्दी से एक...
मेरे शहर में नहीं बच्चों। ये क्या कर रहे हो तुम दोनों?
हमें उन चोरों को पकड़ना है।
सबसे पहले ये जो गंदगी फैलाई है इसे साफ करो।
ओ, लेकिन
कोई परवर नहीं, मैं वापस आके चेक करूंगा अगर सफाई हुई है या नहीं।
हमें इस गंदगी को जल्द से जल्द साफ करना होगा।
मॉर्फल के पास एक आइडिया है।
बहुत बढ़िया मॉर्फल।
<laughs>
चलो अब उन चोरों को पकड़ते हैं। ओह नहीं, देखो यहाँ सब कितना चिपचिपा है।
ओ देखो, वो रहे वहाँ।
वो ऑफिसर फ्रीज की गाड़ी को चिपचिप करने वाले हैं। मॉर्फल, पानी फेंक के स्लाइम को दूर कर दो।
क्या तुम दोनों फिर से? फायर स्टेशन को अभी इसी वक्त साफ करो।
ठीक है ऑफिसर फ्रीज। वाह, देखो तो मॉर्फल, जहाँ जहाँ वो स्लाइम लगा था वो जगह अब ज्यादा चमक रही है, जैसे कि वो स्लाइम नहीं कोई जादुई साबुन था। चलो बाकी चिपचिपाहट को भी साफ करके आते हैं।
हमने इस जगह को अभी तो गंदा किया था।
हाँ,
और हमने सफाई भी कर दी। और अब हम तुम्हें भी धोकर साफ करने वाले हैं।
ऐसा कभी नहीं होगा। अरे नहीं, हम तो एकदम साफ हो गए हैं।
और सच कहूँ तो स्टाइन अच्छा लग रहा है।
आपने तो गाड़ी को चमका दिया पुलिस ऑफिसर फ्रीज।
हाँ बिल्कुल, आज दो पुलिस कमिश्नर ये जांचने आएंगे कि पुलिस अफसर होने के नाते मैं अपना काम कैसे करता हूँ। आज हर एक चीज सही होनी चाहिए। <laughs>
ऐसी बात है तो हम खेलने जाते हैं। Good luck.
Bye bye.
शुक्रिया बच्चों।
तुमने अपनी ऑफिशियल सफाई वाली टोपी क्यों नहीं पहनी?
सफाई टोपी नहीं पहनी।
सफाई टोपी? माफ करिएगा, आप दोनों कमिश्नर होंगे। आपका स्वागत है।
एक अच्छे पुलिस ऑफिसर को सारे कानून पता होते हैं।
हाँ बिल्कुल, मुझे सारे कानून पता है सर।
वो तो मैं देख ही लूंगा। <laughs>
अरे सिग्नल पर लाल बत्ती है।
तुम गाते क्यों नहीं?
गाना गाऊं?
अगर पुलिस वाला लाल बत्ती पर रुके तो उसे गाना पड़ता है।
मेरी तरफ देखो, मैं, मैं कितना खुशनसीब हूं।
कोई फायदा नहीं।
मैं ये भी नहीं जानता था।
काम के समय तुम नहीं खा सकते।
कितनी सारी गलतियां।
अफसोस की बात है कि हमें आपको जेल में ले जाना पड़ेगा।
वो ऑफिसर फ्रीज को अरेस्ट क्यों कर रहे हैं? जल्दी एक रेस कार बन जाओ।
हाय मिला और मॉर्फल,
आप जेल में क्यों हैं?
मुझे आज ही पता चला कि मुझे बहुत कानून नहीं पता। मैं पुलिस ऑफिसर बनने के लायक नहीं हूं।
कुछ तो गड़बड़ है, हमें इसकी जड़ तक जाना होगा मॉर्फल।
पार्क में टोपी नहीं पहन सकते,
जल्दी से एक झाड़ी बन जाओ।
चादर पर पिकनिक नहीं मना सकते, ना इस पेड़ के नीचे और ना खाने के साथ। पीटर फ्रीज को फंसाकर हम कुछ भी कर सकते हैं यॉर्न। <laughs>
हाँ सही कहा।
बदमाश!
तो उन दोनों ने नए कानून बनाए हैं, चलो अब इन्हें सबक सिखाएं।
अरे माफ कीजिए।
अरे माफी तो तुम तब मानोगे जब कहाँ गया? आ, एक मिनट, नहीं नहीं वो नहीं वो नहीं, आ, वो रहा। हाँ आ, आ, ये उधर आ, मिल गया। हाँ, जब कोई आदमी किसी पुलिस कमिश्नर से टकराता है तो पुलिस कमिश्नर को आगे बढ़ते रहना चाहिए। आ, ठीक है, आ, चलो चले यॉर्न। आगे बढ़कर उन्हें अपने लूटे हुए सामान को पुलिस चौकी के सामने रखकर अंदर जाना चाहिए। फिर उन्हें अपनी नकली मूंछों को निकाल कर चिल्लाना चाहिए कि हम दोनों बदमाश हैं। आ, रुको, यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ लगती है।
कोई गड़बड़ नहीं है, अब तुम जेल में चलो।
मुझे कॉस्ट्यूम पहनना बहुत पसंद है। मॉर्फल, एक सिपाही के कवच बन जाओ।
मैं एक डाकू हूँ। मैं जादूगरनी हूँ।
मैं ड्रैगन हूँ।
तुम्हारे कॉस्ट्यूम बड़े अच्छे हैं, पर ध्यान रहे कि जब मैं बाहर हूँ घर साफ रहे। मैंने अभी सफाई की है।
जी डैडी, आप चिंता मत कीजिए।
ठीक है, मजे करना।
मैं एक सिपाही हूँ, मैं अपने राज्य के लोगों की रक्षा करती हूँ।
सिपाही मिला, मदद कीजिए।
हमारे नाव के पास समुद्री डाकू आए हैं।
अरे नहीं, हम जरूर मदद करेंगे। चलो उस डाकू को पकड़े मॉर्फल।
ए, मेरा नाम है डाकू अप्रैल। मैं दुनिया की सबसे डरावनी डाकू हूँ।
तुम वहीं के वहीं रुक जाओ डाकू।
हाँ?
मैं हूँ सिपाही मीला और मैं तुम्हें पकड़ कर ही रहूंगी।
पहले पकड़ के तो दिखाओ। <laughs>
अरे नहीं मॉर्फल, जल्दी से एक तलवार बन जाओ।
आ गई। अरे नहीं, तुमने मुझे पकड़ लिया सिपाही मीला, पर मेरे लिए एक जहाज तैयार है
ये क्या?
और जहाज में तोप भी है।
संभल कर मॉर्फल, चलो उसके पीछे चलें। मॉर्फल, मेरे कवच पर जल्दी से रॉकेट्स लगाओ।
अरे नहीं,
हमने तुम्हें पकड़ लिया समुद्री डाकू।
रोर! हा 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 हा! मैं एक ड्रैगन हूँ और अब मैं तुम्हारे जहाज को जला दूंगा।
मॉर्फल, जल्दी से अपनी तलवार को ढाल बनाओ।
एक उड़ने वाला तोप।
डाकू, चलो उस ड्रैगन को मिलकर पकड़ें।
बिल्कुल, मैं उस पर पानी के गुब्बारे फेंकूंगी।
आ!
<laughs> क्या तुम मुझे भूल गई? <laughs>
अरे नहीं, ओ, ये तो जादूगरनी है।
मैं इस दुनिया की सबसे ताकतवर जादूगरनी हूँ।
हमें उसे रोकना होगा।
<laughs> हाँ बिल्कुल।
अभी के अभी।
हमें मिलकर काम करना होगा।
पर कैसे?
मेरे पास एक तरकीब है।
हाँ? आ! तुमने दुनिया की सबसे ताकतवर जादूगरनी को हरा दिया।
ये क्या है? मीला और मार्फल, मैंने कहा था कि मैंने थोड़ी देर पहले ही सफाई की है।
ओ
हम्म,
क्या मैं आपकी मदद कर सकती हूँ डैडी? मॉर्फल अपने आप को किसी भी औजार में बदल सकता है।
मेरा काम आसान हो जाएगा। हाँ, इस शेड को अकेले बनाना आसान नहीं है।
मॉर्फल, तुम एक हथौड़ा बन जाओ।
वाह, अच्छा काम किया मॉर्फल, पर यह थोड़ा सा छोटा है।
कोई बात नहीं, हम और बड़ा बना सकते हैं, है ना मॉर्फल?
ठीक है, तो मैं अंदर के दीवारों को पेंट करता हूँ। हाँ, ये एकदम सही है। हाँ, चलो कुछ देर आराम करते हैं।
हम्म, क्यों ना हम एक और माला बनाएं मॉर्फल? डैड को काम और सामान के लिए और जगह मिलेगी।
हाय मीला, क्या कर रही हो?
हम एक शेड बना रहे हैं, वो भी दुनिया का सबसे अच्छा शेड।
अगर तुम्हें दुनिया का सबसे अच्छा शेड बनाना है तो तुम्हें स्लाइड भी बनाना होगा
और एक बालकनी भी,
तुमने सही कहा।
रखवाली के लिए एक बड़ा टावर, ताकि हम चोरों को पकड़ सकें।
झूलने के लिए झूला भी।
और खेलने के लिए एक कमरा भी।
हम्म, मुझे लगता है ये और भी लंबा होना चाहिए।
पर हमने सारी लकड़ी खत्म कर दी है और लकड़ियाँ लानी पड़ेंगी। मॉर्फल, तुम एक बड़े से ट्रक बन जाओ। मॉर्फल, लकड़ी काटने की मशीन बनकर उन पेड़ों को काटो। अब चलो इन्हें शेड पर ले जाएं। चलो मॉर्फल, तुम इस शेड को जितना ऊंचा बना सकते हो उतना बनाओ।
अब ये हुई ना बात।
ये <laughs> ये दुनिया का सबसे अच्छा शेड है।
हम्म, अब भी इसमें किसी चीज की कमी है।
हाँ, ये क्या हो रहा है?
डैडी, आपको हमारा नया शेड कैसा लगा?
मुझे यहाँ से नीचे उतारो।
ओह, अच्छा, तो ये कमी थी। हम सीढ़ी बनाना तो भूल ही गए। आप वहीं रुकिए डैडी, हम अभी आते हैं। मॉर्फल, चलो हम और लकड़ियाँ ले आए।
नहीं, मुझे यहाँ अकेले मत छोड़ो। मीला, मॉर्फल, क्या तुम यहीं हो?
देखो मॉर्फल, यहाँ हर जगह डायनासोर्स हैं।
वाह!
हाय मीला और मॉर्फल, तुम्हें हमारा नया डायनासोर का मैदान कैसा लगा?
डायनासोर का मैदान?
हाँ, प्रोफेसर रशीद और मैंने इन डायनासोर्स को हमारे समय में लाया, क्योंकि सबको डायनासोर्स पसंद हैं, है कि नहीं झटकू?
हाँ बिल्कुल।
क्या ये खतरनाक नहीं है?
बिल्कुल नहीं, ये खतरनाक नहीं है, ये इंसानों को नहीं खाते।
चलो अच्छी बात है।
हाँ, बस इस टी-रेक्स से दूर रहना।
ये ठीक नहीं लग रहा।
फिक्र मत करो, ये दुनिया का सबसे मजबूत पिंजरा है। बस इस लीवर को मत छूना, वरना दरवाजा खुल जाएगा ऐसे।
हाँ, ये लीवर अटक गया। सबके सब भागो।
जल्दी मॉर्फल, तुम भी एक टी-रेक्स बन जाओ।
अपने समय में जाओ। मिला, दो डायनासोर हमारे शहर में आ चुके हैं। अगर तुम उन्हें पकड़ के ले आओ तो मैं उन्हें भी उनके समय में भेज दूंगा। हाँ
ठीक है, चलो मॉर्फल, जल्दी से एक हेलीकॉप्टर बन जाओ।
अरे रुक जाओ, ये कोई पेड़ नहीं है।
हम्म, लगता है उसे भूख लगी है। चलो उसे चारा खिलाने के बहाने से वापस ले जाएं। तुम एक रोबोट बन जाओ। उस पेड़ को उठा लो मॉर्फल।
हाँ।
बस एक बचा है। हाँ, मैदान के बाहर से इतनी आवाज क्यों आ रही है?
गाड़ी के सामने से हटो। अरे नहीं,
वो ताकतवर है, पर तुम जितना नहीं मॉर्फल। जल्दी से बुलडोजर बन जाओ। हे, पीछे देखो। तुम उसे उठा लेना मॉर्फल।
शुक्रिया मिला और मॉर्फल, तुम्हारे बिना आज बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाती। हाँ,
बहुत अच्छा काम किया, पर अब हम इस मैदान का क्या करेंगे? बिना डायनासोर के ये जगह बड़ी खाली लग रही है।
वैसे क्यों ना हम यहाँ पिकनिक का इंतजाम करें?
हम्म, हाँ, एक पिकनिक डायनासोर्स के साथ।
आह, हाय मेरे दोस्तों,
क्या आप हमारे साथ समय के पीछे जाने के लिए तैयार हैं?
हम सब मिलकर डायनासोर के जमाने में जाएंगे।
ओह, डायनासोर!
वहां पर अलग अलग प्रकार के डायनासोर्स होंगे और हम उन सब की जांच करेंगे।
वो उड़ते भी हैं।
हम पहुंच गए डायनासोर्स के जमाने में। देखो,
ओह नहीं, वो तो वेलोसिरैप्टर्स हैं।
वेलोसिरैप्टर्स छोटे पर खतरनाक डायनासोर हैं। ओह, बाल बाल बचे। ओह, गड़बड़ हो जाती। शुक्रिया मॉर्फल।
मॉर्फल, जल्दी से एक गैलिमाइमस बन जाओ।
वाह,
गैलिमाइमस दूसरे डायनासोर से काफी तेज दौड़ता है। बहुत अच्छे मॉर्फल।
वहां पर देखो, उनका नाम अर्जेंटीनोसॉरस है।
वो बहुत बड़े हैं, पर सिर्फ पौधे और पेड़ खाते हैं। <laughs> अरे नहीं, हमें उस अंडे को बचाना होगा मॉर्फल। तुम अब एक टेरेनोडॉन बन जाओ। तुमने कर दिखाया मॉर्फल। अब हमें इस अंडे की माँ को ढूंढना होगा।
हम्म, ये किसी अर्जेंटीनोसॉरस के अंडे जैसा नहीं लग रहा।
नहीं, देखिए, अर्जेंटीनोसॉरस के अंडे वैसे दिखते हैं।
चलो खोज जारी रखो। एक ट्राइसेराटॉप्स।
ट्राइसेराटॉप्स के सिर पर तीन नुकीले सींग होते हैं। आ, वो कितना प्यारा है। पर देखो, हमारा अंडा उनके अंडों से अलग है, है ना?
तो ये अंडा ट्राइसेराटॉप्स का अंडा नहीं है। मजेदार है।
अरे,
एक असली टेरानोडॉन, और वो हमें अपने अंडों से दूर करना चाहती है।
और देखिए, हमारा अंडा टेरेनोडॉन के अंडों जैसा नहीं दिख रहा है। चलो जल्दी से उड़ चलें।
वो दोनों अंकिलोसॉरस हैं।
वो अपनी पूंछ से किसी भी चीज को बड़ी जोर से मार सकते हैं। पर उस टूटे हुए अंडे को देखो, हमारा अंडा उससे भी अलग है।
देखो, एक मगरमच्छ।
हाँ, डायनासोर्स के जमाने में मगरमच्छ कैसे हो सकते हैं?
मगरमच्छ लाखों सालों से इस धरती पर जी रहे हैं और वो डायनासोर्स के जमाने में भी जिंदा थे।
वाह, पर देखिए, हमारा अंडा मगरमच्छ के अंडों से भी अलग दिख रहा है। ओह, शायद हम इस अंडे की माँ को कभी नहीं ढूंढ पाएंगे। वाह, एक स्पाइनोसॉरस!
वो हमें खाना चाहती है, भागो।
मॉर्फल, तुम एक टी-रेक्स बन जाओ। एक स्पाइनोसॉर टी-रेक्स से बहुत ज्यादा बड़ा होता है। मुझे नहीं लगता कि उसे हमें खाना है, पर फिर उसे क्या चाहिए? समझ गई, उसे ये अंडा चाहिए। ये स्पाइनोसॉर इस अंडे की माँ है।
वो हम बच गए। तुमने अच्छा काम किया मिला।
आ,
अरे अरे संभल कर मॉर्फल, टेलीफॉक्स को जादुई जानवरों की सर्दी हुई है, तो तुम्हें कुछ समय तक दूर ही रहना होगा।
बचाओ!
क्या आपको सर्दी नहीं होगी?
ये बीमारी सिर्फ जादुई जानवरों को होती है। मैं और टेलीफॉक्स घर पर रहेंगे ही, ताकि दूसरे जादुई जानवर बीमार ना हो।
खेलोगे कैसे?
चिंता मत करो, हम घर के अंदर भी खेल सकते हैं, है ना टेलीफॉक्स?
देखो,
अब यहाँ पर क्या हुआ? लगता है क्रोमा को भी जादुई जानवरों की सर्दी है। दूरी बनाए रखना Morphle. Hi mister painter, hi Chroma. शायद तुम्हें भी जादुई जानवरों की सर्दी हुई है।
अच्छा तो ये बात है। क्रोमा तब से छींक रही है जब से उसके सामने एक बड़ा बुलबुला फूटा है।
जब तक तुम ठीक ना हो जाओ तुम्हें घर पर ही रहना होगा ताकि दूसरे जादुई जानवर बीमार ना हो जाएं।
हम घर पे भी खेल सकते हैं। सोचो हम कितनी तस्वीरें बनाएंगे।
मिला, देखो,
एक बड़ा बुलबुला, चलो पता करें वो कहाँ से आया।
वाह!
बिल्डर लॉरेंस, आपको अनीमी को घर ले जाना चाहिए। उसे जादुई जानवरों की सर्दी हुई है।
अरे नहीं, ये जरूर उस बड़े बुलबुले की वजह से बीमार हुई है। चलो तुम्हें घर जाके तुम्हारी देखभाल करूं एनिमी।
और बुलबुले,
चलो पता करें ये कहाँ से आ रहे हैं मॉर्फल। देखो मॉर्फल, वहाँ बोबा है।
बाबा के बुलबुले।
बोबा, तुम्हें घर जाकर आराम करना चाहिए। मुझे लगता है बोबा को घर नहीं जाना। चलो उसका पीछा करें मॉर्फल।
मॉर्फल ठीक है, मॉर्फल को कुछ भी। छू!
छू।
ओ, क्या तुम अब भी उसका पीछा कर सकते हो मॉर्फल?
हाँ। अच्छू। अच्छू।
बस पहुंचने वाले हैं।
अच्छू।
आखिर हमने तुम्हें पकड़ ही लिया। तुम्हें घर जाना होगा बोबा। अगर तुम बीमार होकर बाहर खेलोगे तो दूसरे जादुई जानवरों को बीमार कर दोगे। मॉर्फल को ही देख लो।
अच्छू।
और हम घर पर रहकर भी खेल सकते हैं, है ना मॉर्फल?
हाँ।
ओह।
<laughs> देखा बोबा, घर पर खेलने में भी मजा आता है।
अच्छू।
ओह
शायद केनेथ को डॉक्टर की जरूरत है। मॉर्फल, जल्दी से एक एम्बुलेंस बन जाओ। हम आपको अभी हॉस्पिटल पहुंचा देंगे ज़ू कीपर केनेथ।
ओह, शुक्रिया मिला। ये क्या हो गया? लगता है बहुत ज्यादा चोट आई है तुम्हें। चलो जल्दी मेरे साथ आओ।
ओ, लगता है ये सैंडविच खराब हो चुका है।
आप ठीक तो है ना मिस्टर मेयर?
हाँ, ठीक तो हूँ पर ओह, ठीक नहीं हूँ।
चलो इन्हें भी डॉक्टर के पास ले चलते हैं मॉर्फल। एक बार फिर से एम्बुलेंस बन जाओ।
केनिथ को बहुत आराम की जरूरत है, इसलिए गाड़ी जरा संभल कर चलाना, ठीक है? अगर मैं गलत नहीं हूं, मिर्ची ज्यादा खा ली है ना?
सैंडविच खराब था।
चलिए अंदर, अभी ठीक हो जाएंगे आप।
ठीक है, सब लोग छुप जाओ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। मैंने तुम्हें ढूंढ लिया। <laughs> बहुत आसान था।
मुझसे रहा नहीं गया, मुझे खुजली हो रही है।
हम्म, मॉर्फल, मुझे लगता है तुम्हें फिर से एम्बुलेंस बनना पड़ेगा।
ठीक है।
और अब से प्लीज कुछ भी खाते हुए जरा ध्यान रखिएगा। ये लो, कोई और आ गया। आज कुछ ज्यादा ही पेशेंट आ रहे हैं।
सच में बहुत खुजली हो रही है।
देख रहा हूं, लगता है किसी चीज से एलर्जी हुई है तुम्हें। मेरे साथ आओ, इसके लिए मेरे पास एक क्रीम है।
आ!
तुम ठीक तो हो ना मॉर्फल?
हम्म, लगता है दूसरों की मदद करने वाले को खुद की मदद की जरूरत पड़ गई।
आ!
अब ठीक लग रहा है?
हाँ।
<laughs>
जब तक ज़ू की मरम्मत हो रही है, इन डरावने जानवरों की देखभाल करने के लिए शुक्रिया।
ऐसी कोई बात नहीं केनेथ, एक बार पहचान हो जाए तो वो इतने डरावने नहीं लगते।
मॉर्फल, तुम एक बड़े से ट्रक बन जाओ।
मॉर्फल खोले पिंजरा।
हाँ, खोल दो मॉर्फल।
देखा, इन्होंने इस जगह को अपना लिया।
क्या ये लोग पूरी तरह से पागल हो गए? बल्कि इतने डरावने जानवर ऐसे ही अपने आंगन में नहीं रख सकते, वो बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। इन्हें ये बात समझाने के लिए सबक सिखाना होगा।
यहाँ क्या हो रहा है?
तुम क्यों झगड़ रहे हो?
चलो ठीक है। हे, बंद करो ये सब।
लगता है हमने इन जानवरों को यहाँ लाकर गलती कर दी डैडी।
हाँ, शायद तुम सही हो। अगर इन्होंने फिर झगड़ा किया तो हम इन्हें केनेथ के पास जू में लौटा देंगे। चलो इन्हें खाना खिलाए, शायद इन्हें भूख लगी हो।
<laughs> क्या कर लोगे तुम बुद्धू जानवर? नहीं नहीं, बचाओ! बार्की मेरे लिए रुको, बार्की।
अरे नहीं, हमें उन्हें बचाना होगा मॉर्फल। तुम एक हेलीकॉप्टर बन जाओ। ठीक है, तुम एक पिंजरे वाला ट्रक बन जाओ मॉर्फल। दोस्तों, तुम ऐसे बुरे काम क्यों कर रहे हो बताओ?
क्योंकि वो बहुत बुरे जानवर हैं। आखिर मैं जीत ही गया।
अरे रुक जाइए, क्या आप ही इन्हें इतने समय से परेशान कर रहे थे?
तो क्या ये खतरनाक जानवर है?